Hello everyone, welcome back once again. मैं आरती और फिर से हाजिर हूँ आज की इस वीडियो में कुछ और नए अपडेट्स को लेकर। जैसा कि हम आपको हर वीडियो में इन्फॉर्म करते आए हैं कि जो भी डिटेल आपके साथ शेयर की जा रही है, जो भी हम Jobs आप तक प्रोवाइड करते हैं, उसके लिए हम आप कोई भी चार्ज नहीं लेते हैं किसी भी तरह का। ये हमारी तरफ से बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट सर्विसेज रहती हैं। एक छोटी सी कोशिश रहती है उन कैंडिडेट्स को, उन क्लाइंट्स को ईजीली जॉब मिल सके जो जॉब तो करना चाह रहे हैं लेकिन उनको उनकी एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग प्रॉपर जॉब नहीं मिल पाती। अगर मिल रही है तो उस अकॉर्डिंग वो सैलरी अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं। तो इस तरह के कैंडिडेट के लिए हमारी एक छोटी सी हेल्प है सो that कि इस चैनल के थ्रू हम लोग उन कैंडिडेट्स की मदद कर सके जो टाइम टू टाइम अपनी Jobs जो पा सकते हैं। सो, आज की इस वीडियो में भी हम बात करेंगे कुछ और नई सिटी की अपडेशन को लेकर जो Jobs रिलेटेड हुई हैं और कई सारी वैकेंसीज अपडेट हुई हैं जो डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज से हैं, जो डिफरेंट डिफरेंट स्टूडेंट्स हैं, डिफरेंट स्ट्रीम से बिलोंग करते हैं, वो इन रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल कर सकते हैं अपनी। सो, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Deomali सिटी की एंड ये सिटी बिलोंग है arunachal pradesh में, एक छोटी सी सिटी है। तो इस सिटी के बारे में बात करते हैं। इसमें फर्स्ट रिक्वायरमेंट जो रही है वो है एरिया सेल्स मैनेजर की रिक्वायरमेंट है। जी हाँ, एरिया सेल्स मैनेजर के लिए आपकी जो क्वालिफिकेशन है कम से कम प्लस टू ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन, किसी भी कैटेगरी की अगर आप बिलोंग करते हैं, आप प्लस टू पास आउट हैं, ग्रेजुएशन हो या पोस्ट ग्रेजुएटेड हैं, उस अकॉर्डिंग आप अप्लाई कर सकते हैं। जो सैलरी रहेगी according to qualification, according to experience ही आपको प्रोवाइड की जाएगी। बेसिकली ये जो जॉब है वो आपकी फुल टाइम ही रहेगी। जी हाँ, मॉर्निंग टू इवनिंग की ये जॉब है तो ये पार्ट टाइम जॉब डेफिनेटली नहीं रहेगी। फुल टाइम जो कैंडिडेट जॉब करना चाहते हैं सेम स्ट्रीम में, वो इस जॉब को अप्लाई करने का बिल्कुल सोच सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट रिक्वायरमेंट की तरफ। कुछ रिक्वायरमेंट जो हमें है वो है एस ई ओ की रिक्वायरमेंट है, यानी कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, जिसको प्रॉपरली नॉलेज हो तो उन सभी कैंडिडेट की रिक्वायरमेंट है। और इसके लिए आपकी जो क्वालिफिकेशन है एटलीस्ट बी सी ए अगर हो तो ज़्यादा बेटर है, बिकॉज कंप्यूटर एप्लीकेशंस पर आपकी प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए और आपको प्रॉपरली कोडिंग्स, प्रोग्रामिंग एक्सेट्रा की भी प्रॉपरली नॉलेज होनी चाहिए। तो इस तरह के कैंडिडेट जो हैं वो प्रेफरेबल किए गए हैं। तो अगर आपको लगता है कि ये एलिजिबिलिटी आपके प्रोफाइल से मैच हो रही है तो डेफिनेटली आप इस वैकेंसी को अप्लाई करने का सोच सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट रिक्वायरमेंट की तरफ। नेक्स्ट रिक्वायरमेंट जो है एक फार्मा कंपनी में रिक्वायरमेंट है, कुछ कंप्यूटर ऑपरेटर की रिक्वायरमेंट है। बेसिकली उनको सारा का रिकॉर्ड रखना पड़ सकता है, जो भी बेसिकली फार्मा कंपनी है तो जो मेडिकल रिपोर्ट, मेडिसिन रिकॉर्ड रहेगा वो उनको एक्सेल में अपलोड करना होता है। तो डेफिनेटली आपको इसके लिए जॉब के लिए आपके कंप्यूटर स्किल्स हमें अच्छे चाहिए होंगे। क्वालिफिकेशन मैटर नहीं करती, मिनिमम क्वालिफिकेशन प्लस टू पास भी कैंडिडेट अगर वो है तो एक्सेप्टेड किया जाएगा। और इसके लिए मेल या फीमेल दोनों ही तरह के कैंडिडेट जो हैं वो एक्सेप्टेड रहेंगे। बट कंडीशन इज़ दैट कि आपको कंप्यूटर्स में M S Excel, advance Excel और इंटरनेट की प्रॉपरली और एडवांस लेवल पर नॉलेज होनी चाहिए।
नेक्स्ट रिक्वायरमेंट जो रहेगी वो रिक्वायरमेंट अगेन एक इंस्टीट्यूशन में, एक पर्टिकुलर ऑफिस में रिक्वायरमेंट है और ये रिक्वायरमेंट बिलोंग कर रही है रिसेप्शनिस्ट से। जी हाँ, रिसेप्शन या फिर फ्रंट एंड एग्जीक्यूटिव का आपका वर्क हो सकता है, तो मल्टीटास्किंग वर्क रहेगा। तो अगर आपका ऑलरेडी इंडस्ट्री में आपने जॉब किया as a front end executive या फिर आपने एज अ रिसेप्शनिस्ट वर्क किए जिसमें आपने मल्टीटास्क कवर किए हैं, तो इस तरह की जॉब आप डेफिनेटली अप्लाई करने का सोच सकते हैं। एंड क्वालिफिकेशन मैटर करेगी, minimum qualification at least graduation अगर बच्चे की हो या कैंडिडेट जो भी ग्रेजुएट कर चुके हैं और स्ट्रीम में एक्सपीरियंस है तो वो इस वैकेंसी को अप्लाई करने का सोच सकते हैं। साथ ही साथ बात की जाए आपकी जॉब टाइमिंग की, तो जॉब टाइम आपकी जो रहेगी nine thirty to six thirty आपका जॉब टाइम रहेगा। एंड सैलरी अप्रोक्स आपको एट थाउजेंड से लेकर ten thousand per month provide हो जाएगी अकॉर्डिंग टू एक्सपीरियंस। अगर आप फ्रेशर हो तो एटलीस्ट आपको एट थाउजेंड मंथली प्रोवाइड होगी, अगर आपका एक्सपीरियंस है तो अकॉर्डिंग टू एक्सपीरियंस आपकी सैलरी प्लस भी हो सकती है। सो गाइज, ये कुछ नई अपडेट्स थी, नई वैकेंसी थी देवमाली सिटी से रिलेटेड। अगर आपको लगता है इनमें से कोई भी वैकेंसी आपके मतलब की है तो हमें आप बता सकते हैं कमेंट ज़रिए, या फिर आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पे आप हमें व्हाट्सअप के थ्रू भी इन्फॉर्म कर सकते हैं। आप अपना बायोडाटा भेजिए, अपना सीवी रेडी करके आप भेजिए, सो that कि हम पूरी कोशिश करेंगे जिस भी सिटी से आप बिलोंग करते हैं उस सिटी से रिलेटेड Jobs अपडेट आप तक जल्दी से जल्दी पहुंचाने की। साथ ही एक और बात मैं आपको जाते जाते इन्फॉर्म कर दूँ, उन स्टूडेंट के लिए जो फ्रेशर है, एक्सपीरियंस है, आप अपने क्वालिफिकेशन के साथ साथ अपने स्किल्स भी अपडेटेड रखिए, क्योंकि आज के टाइम में Jobs ना मिलने का सबसे बड़ा रीज़न ये है कि स्किल्स की कमी। जी हाँ, हम लोग क्वालिफिकेशन तो बहुत अच्छे से कवर कर लेते हैं, बहुत अच्छे क्वालिफाई हो जाते हैं, ग्रेजुएशन कर लेते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन कर लेते हैं, बट स्किल्स के मामले में कहीं ना कहीं मार खा लेते हैं, यानी स्किल्स पे हम प्रॉपर फोकस नहीं करते, सो that क्या होता है कि हमें उस बेस पर फिर आगे जॉब मिलनी थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है। तो ट्राई कीजिए कि जो फ्री टाइम आपका है आफ्टर क्वालिफिकेशन, आप जो फ्री टाइम जॉब सर्च कर रहे हैं, जॉब सर्च करते हुए भी अपने स्किल्स को इम्प्रूव कर सकते हैं। आप डिफरेंट डिफरेंट स्किल्स सीखिए जो आपके स्टडी से रिलेटेबल है, आपके स्ट्रीम से रिलेटेबल है, उस पर आप वर्क कीजिए, सो that आगे आपको जॉब मिलने में और भी ज़्यादा ईजी हो जाए। सो गाइज़, ये वीडियो कितनी इन्फॉर्मेटिव लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और साथ ही साथ ये वीडियो आगे शेयर भी ज़रूर कीजिए। हो सकता है कि आपके एक शेयर से किसी और भाई बहन को ये जॉब मिल सके। Thank you.